मुंबई में जन्मी सोनाक्षी ने कभी नहीं सोचा था कि वो एक्ट्रेस बनेगी। 2010 में उन्होंने सलमान खान के ऑपोजिट फ़िल्म दबंग से बॉलीवुड डेब्यू किया था। फ़िल्मों में आने से पहले सोनाक्षी का वज़न करीब 90 किलो हुआ करता था। सलमान खान के कहने पर उन्होंने अपना वज़न घटाया था। वैसे तो सोनाक्षी ने अपना कैरियर बतौर कॉस्ट्यूम डिज़ाइन शुरू किया था। वो एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती थी, लेकिन सलमान खान के कहने पर उन्होंने फ़िल्मों में कैरियर बनाने की सोची। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो सलमान खान की शुक्रगुजार है कि उन्होंने उसे वज़न कम करने के लिए मोटिवेट किया था। उन्होंने बताया था कि सलमान के कहने पर ही उन्होंने खुद पर ध्यान देना और अपना वज़न कम करना शुरू किया था। फ़िल्मों में आने के लिए सोनाक्षी ने अपना 30 किलो वज़न कम किया था। सोनाक्षी ने बताया था कि वज़न कम करना उसके लिए आसान नहीं था। वो जिम से नफरत करने वालों में से थी। उनको जिम से एलर्जी थी, लेकिन उन्होंने ये भी बताया कि अगर वो एक बार किसी चीज़ पर अपना ध्यान लगा देती है तो उसे पाकर ही रहती है। उन्होंने वैसा ही किया। कुछ ऐसा ही सोनाक्षी ने Dabang Three के लिए किया है। Sonakshi Sinha ने इंटरव्यू में बताया कि एक्सरसाइज करने और जिम जाने के बाद उन्होंने कभी भी अपना वज़न चोक नहीं किया। उन्हें धीरे धीरे एहसास होने लगा था कि वे फिट हो रही हैं। उन्होंने अपने वज़न कम करने के लिए शाहिद कपूर के ट्रेनर को हायर किया था। सोनाक्षी ने cardio exercise, cycling, swimming, playing tennis, gym, hot yoga किया। दबंग के अलावा सोनाक्षी की Rowdy Rathore, son of Sardaar, Dabangg two, Lootera, once upon a time in Mumbai, Dobara, Bullet Raja जैसी कई हिट फ़िल्मों में उन्होंने काम किया है। इसी साल ही उन्हें दबंग के तीसरे पार्ट में सलमान खान के ऑपोजिट देखा जाएगा। इसके अलावा वो मिशन मंगल में भी काम कर रही हैं। Bureau report, Desh TV.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.